हुआ है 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 यह गाइस तुड़े वी है ओपो एट वेप जिसे ओपो ने रिसेंटली लॉंच किया है है दस अजार के अंदर हमारे पास जो वर्जन हो है तीन जीबी 32 जीबी के साथ इसका एक और वेरियंट आता है जो कि आपको 6 जीबी प्लस 64 जीबी वेरियंट के साथ में आएगा बैक की साइड में कुछ इंपोर्टेंट स्पेक्स को मेंशन किया गया है जैसे कि यहां पर आ तो गाइज ओपन करते हैं यहां पर हमें मिलता एक और बॉक्स और इसके अंदर आपको मिलता एक ट्रांस्पेर एंड सिलिकन कभर एंड साथ में सीम इजेक्टर बेंट जाली इन्हें करते हैं साइड में और देखते हैं कि हमारा फोन कैसा है फॉस्ट इंप्रेशन इस क्वाइट नाइस बैक में आपको एक बहुत ही अलग डिजाइन मिलता है जो कि मैट फिनिस में है और इससे आपको कोई भी फिंगर प्रिंट वाले दिकत नहीं होती है दोस्तों यहां पर फोन काफी हलका है बैटरी होने के बावजूल तो कर देते हैं साइड में और फोन को करते हैं भूटब तो ऐनली हमारा फोन पुरी तरह से प्रोचुका है चलिये हम चलते है उस से लिय chce एसटिंग में यहां से अबाउट फोन में और देखते हैं क Pack springs क्या है डोस्तों यह पर जो हमारे पर से वर्जयन है वह 32 जिबिस क्योंकि बजट रेंज के हिसाब से काफी अच्छा प्रोसेसर है इसके साथ ही दोस्तों यहां पर आपको 4230 एमेज की बैटरी मिलती है और इसके बाउजित भी जो यह फोन है वह काफी हलका है तो यहां पर वेट डिस्रिबिशन काफी अच्छे से किया गया है तो इसके लिए अपो को एक थमजब दोस्तों अगर मैं बात करूँ फोन के ओवर वियो की तो राइट की साइड में आपको मिलता है पावर बटन लेट की साइड में आपको मिलते है वाल्यूम रगर्स और यहां पर मिल जाता है सीम एक अच्छी बात ही है कि यहां पर आपको प्रोपर काड़ सलोट मिल जाता है ऊपर की साइड में आपको 5 मेगापिकल का डॉट मिल जाता है बैक में आपको डूल क्यामरा मिलते है जोकी 13 प्लस 2 मेगापिकल के हैं और यहां पर आपको फिंगर्प्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है दोस्तों fingerprint sensor के speed मुझे ठीक ठाक लग रही है यह बहुत ज्यादा तेज नहीं है बट यह काफी अच्छी है दोस्तों यहाँ पर मुझे एक बात अच्छी यह लगी कि ओपो ने आपको ज्यादा ब्लोटवेर एप्स नहीं दिये कुछ गिने चुने एपसी एक्स्ट्रा है जिने आप अनिस्टॉल कर सकते हो तो यह यहाँ पर एक अच्छी बात है लेट्स चेक दप कैमरा तो यह है ओपो एट्वेल का कैमरा इंटरफेस जो की काफी सिंपल है यहाँ पर आपको काफी सारे फीचर्स देखने को मिल जात है जैसे कि पैनरमा डाइस इया इस्टीकर और यहाँ पर आपको हम वांडहे पर सकते हो आका और दोस्तों इंडोर लाइटिंग में यहां पर जो सार्पनेस निकल कर रही है वह काफी अच्छी है कलर एक वरेसे भी यहां पर काफी अच्छी और एजटेक्शन भी मुझे ठीक ठाक लग रही है दोस्तों यह कुछ सेंपल जो कि मैंने ओपो एट्वेल्फ से लिए हैं और स्टिल इसका कैमरा काफी ज्यादा अच्छा परफॉर्म करता है अब दोस्तों फाइनली अगर मैं बात करूँ अपने फर्स्ट ओपिनियन की तो फोन मुझे ठीक ठाक लग रहा है इस प्राइस रेंज में यहां पर फीट और फिनिस काफी अच्छी है जो मेटरियल यूज किया गया है वो भी मुझे प्रीमियम ही लग रहा है देखने में हां यहां पर प्रोसेसर थोड़ा सा डाउन है लेकिन डेली डे टू डे यूजज में आपको कोई भी प्राब्लम नहीं होगी अगर आपको ओपो एट वेल का फुल रिवियो देखना है तो आप मुझे कमें देखने के लिए चैनल को डेफिनिटली सब्स्राइब कर लिजे मैं आपके लिए ऐसे और क्वालिटी वीडियो लेकर आता रहूंगा तो दोस्तों मैं मिलता हूं आपको ऐसे किसी अगले वीडियो में आज के लिए इतना ही जय हिंद वंदे मातरम कीप स्माइलिंग स्टे झाल कीप स्माइलिंग आपको भाल प्यार आता हूंगा तो स्टे़ किसी अगले वीडियो लिए एगले स्टेवितिशे लिए लिएाय वीडियो में आपको जाइए आता हूंगा आपको बशंएगा आता है अ